और तो और किसानों पर अध्याचार के विरोध में आपने पंजाब भाजपा कार्यालयका किया घेराव भा जपा की किसान पिरोधी, महला विरोधी और जन पिरोधी सोच का जवाब जोनेता सरूर देगी अनमुल्क गगन माना महिलाओं तथा किसानों की आवाज लगातार उठाती रहेगी राजबिंदर कॉर्थ्यारा पुलिस ने 50 से अधिक महिला कारिकर्ताओं को हिरासत में लिया दरजनों खायल हुई आमादमी पार्टी आप पंजाब की महिला विंग ने पंजाब सहित देश में महिलाओं और किसानों पर भाजपा ने ताउध्वारा भद्धी शब्दावली तथा हमले करने के विरोध में चंडिगर स्थित प्रदेश कार्यालयका घेराओं किया महिला कारेकरताओं ने नरेंद्र मोदी, आमित शाह, मनुहलाल खटर और भाजपा के खिलाप जंकर नारे बाजी की भाजपा कारयालयकी और जा रही आप कारेकरताओं के हुजूम को रोपने के लिए चंडिगर पुलिस को पानी की बच्छारों का इस्तिमाल करना पढ़ा आपकी महिला विंग की प्रदेश अध्यरक्ष राजविंदर कौर और युवा नेता अनमुल्ग गगनमान को गमभीर रूप से घायल हो गई, जिसके चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती कराना पढ़ा रविवार को भारती जतना पार्टी के प्रदेश कार्याल एका घेराव करने के लिए माधनी पार्टी की महिला विंग की कारेकर्ता चंडिगर की सेक्टर 37 में एकच्छी हुई, जिसके बाद उन्होंने प्रदेश अध्यरक्ष राजविंदर कौर्थियाराब अनमुल्ग जगनमान ने कहा कि नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार की वजह से बीजेपी कारेकर्ताओं ने गुंडों का रूप ले लिया है, बीजेपी के ये गुंडे पंजाब समेत पूरी देश में महिलाओं के साथ बदत्मी जी और मारपीट कर रहे हैं, बावजूदिस के राज्य देश के मूलियों को भूल गये हैं, सत्ताधारियों की पुलिस भी महिलाओं और किसानों पर हो रहे अत्याचार को अपने उपलब्धी मानने लगी है, उन्होंने आरोप लगाया कि देश के नागरिकों की सुरफशा के लिए जिम्मेदार पुलिस गुंडों का समर्थन कर रही हैं और राजी और केंद्रिय महिला आयोग महिलाओं के मुद्दों पर चुप हैं, भाजपा दफ्तर की ओर से जा रही महिला कारेकरताओं को रोपने में जगचंडीगर पुलिस पूरी तरह नाकाम्याब रही तो पुलिस को उन पर पानी की बच्छारे करना पढ़ा, पुलिस की ओर से की गई कारेवाही में भारी संख्या में महिला कारेकरता घायल होगा। झाल भारी संख्या में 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 भारी से जायल होगा।